नमस्ते दोस्तों, कई पेशेंट्स हमारे पास ऐसे आते हैं जिनका प्लेट लगने के बाद Ghutna Jaam हो जाता है। ऐसे ही पेशेंट्स का एक जिक्र करेंगे। ये मरीज को घुटने में होफास फ्रैक्चर था, जिसके कारण घुटने में अंदर तक, मतलब घुटने के अंदर इंट्रा आर्टिकुलर फ्रैक्चर था जो बहुत ही खराब तरीके का था। इस फ्रैक्चर के ट्रीटमेंट का जो सही उपाय है वो है इसको प्लेट और स्क्रूज के साथ फिक्स करना। ठीक वैसे ही इन पेशेंट की surgery की गई जिसमें प्लेट और स्क्रू लगाए गए। फ्रैक्चर जुड़ गया, परंतु इस तरह के जो फ्रैक्चर जो इंट्रा आर्टिकुलर होते हैं, जिसमें जो फ्रैक्चर होता है वो जोड़ के अंदर तक जाता है, उस तरह के फ्रैक्चर्स में Ghutna Jaam होने की प्रवृत्ति काफी आम होती है और परिणाम स्वरूप इन पेशेंट्स को Ghutna Jaam हो गया। तो जब हमारे पास आए तो इनके घुटने का मूवमेंट सिर्फ 20 डिग्री का 20 डिग्री था और ये घुटना इससे आगे मोड़ नहीं पा रहे थे। इस तरह की परिस्थिति में आर्थ्रोस्कोपिक Arthrolysis एक वरदान स्वरूप प्रक्रिया है। इस surgery में हम दूरबीन के द्वारा घुटने के अंदर जो जाम होने वाली प्रवृत्ति है उसको दूर करने के लिए घुटने के adhesions जो हैं वो हम निकाल देते हैं। ये एक हाईली स्पेशलाइज्ड surgery है जो स्पेशलाइज्ड सेंटर पे की जाती है। दूरबीन के द्वारा Arthrolysis करने के काफी अच्छे और बढ़िया रिजल्ट्स हमें मिलते हैं। आप देख रहे हैं कि इस पेशेंट के घुटने के अंदर काफी हद तक adhesions बने हुए हैं। adhesions वो रेशे होते हैं जो आपके घुटने को जाम कर देते हैं और जिसके कारण से घुटने का मोड़ना संभव नहीं हो पाता है। तो ये काफी सारे रेशे बन गए हैं। इनको पहले हम शेवर ब्लेड की मदद से साफ करते हैं और जैसा आप देख रहे थे जब हमने शुरू कर दी थी प्रक्रिया तब जॉइंट नहीं दिख रहा था और एक जैसे ये शेवर हमारे जो रेशे निकालने लगता है तो घुटने के अंदर का जो जॉइंट होता है वो अच्छे से दिखने लग जाता है। एक बार अगर आपका जॉइंट अच्छे से दिखने लगे तो फिर हमारे पास बहुत ही स्पेशलाइज्ड इंस्ट्रूमेंट होते हैं जिसको आर्थ्रोस्कोपिक सीजर्स और आर्थ्रोस्कोपिक पंच कहते हैं, और उसके माध्यम से हम जो अंदर के रेशे बन गए हैं उनको हटा देते हैं, उनको निकाल देते हैं। तो ये भी एक आर्थ्रोस्कोपिक सीजर या आर्थ्रोस्कोपिक पंच भी एक बहुत अच्छा डिवाइस होता है इस तरह के रेशे को निकालने के लिए। धीरे धीरे हम ये रेशे निकालते जाते हैं, अलग अलग हमारे इंस्ट्रूमेंट्स यूज करते जाते हैं और घुटना कितना, घुटने का मूवमेंट जो है, घुटना कितना मुड़ रहा है वो हम देखते जाते हैं। जैसे जैसे हम ये रेशे निकालते हैं जो है घुटना ज्यादा मुड़ने लग जाता है और हम देखते रहते हैं कि कैसा मुड़ता है। अधिकांशतः पेशेंट में दूरबीन के द्वारा ही पूरी surgery हम कर पाते हैं। किसी किसी मरीज में प्लेट के आसपास के हिस्से को खोल के वहां पे एक छोटा सा इंसिजन देके प्लेट के आसपास जो रेशे बन गए हैं उनको निकालने का भी ज़रूरत रहता है। परंतु सौभाग्यवश इस पर्टिकुलर पेशेंट में ऐसी कोई आवश्यकता नहीं पड़ी और हम पूरी की पूरी surgery, यहाँ तक कि प्लेट निकालने की surgery भी हम दूरबीन के माध्यम से ही कर पाए। तो हम जो है पहले घुटने के अंदर के जो रेशे हैं वो निकालते हैं, फिर घुटने के जो साइड में रेशे बन जाते हैं। ये जो आप देख रहे हैं ये पैरापटेलर गटर का एरिया है, तो मतलब आपकी जो घुटने की जो पटेला की पाली की हड्डी होती है उसके दोनों तरफ जो आपके रेशे होते हैं वो उसको पकड़ लेते हैं। तो वो दोनों गटर्स, लेटरल और मीडियल पैरापटेलर गटर्स को हम अच्छे से साफ कर देते हैं। और इस, इस यहाँ पे आप देख रहे हैं कि हम शेवर के माध्यम से जो लेटरल पटेलर रेटिनाकुलम और मीडियल पटेलर रेटिनाकुलम नाम के जो दो स्ट्रक्चर होते हैं जो घुटने की पटेला को अंदर और बाहर से जोड़ते हैं, उसको हम शेवर के माध्यम से हटा रहे हैं। जैसे जैसे ये शेवर अपना काम करता रहता है, आपके घुटने के अंदर की जो जगह होती है वो बढ़ती जाती है और घुटना ज्यादा लचीला होता जाता है। एक समय ऐसा आता है कि हम घुटने के अंदर आराम से अपने इंस्ट्रूमेंट हिला पाते हैं। जब हम शुरू किया था प्रोसीजर तो हम ये अपने इंस्ट्रूमेंट्स को अंदर ले ही नहीं जा पाते हैं, उतना टाइट होता है, उतने ज्यादा रेशे होते हैं कि हमारा जो औजार होते हैं, जो इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, वो घुटने के अंदर जा ही नहीं पाते हैं। परंतु एक समय ऐसा आता है कि जब हम अच्छे से इस रेशे, रेशे जो है वो ह-, हटा पाते हैं और उससे ज्यादा हमको जगह मिल जाती है। एक बार हमको अच्छे से जगह मिली तो फिर हम धीरे-धीरे ऊपर की तरफ, नीचे की तरफ और दोनों साइड में अपनी जो है जो रिलीज है वो बढ़ाते जाते हैं। और यहाँ पे जो आप देख रहे हैं ये बहुत ही खास स्पेशल डिवाइस होता है हमारे पास, इसको हमारे भाषा में रेडियो फ्रीक्वेंसी डिवाइस कहते हैं। और इस रेडियो फ्रीक्वेंसी डिवाइस के माध्यम से हम आपके रेशों को साफ कर देते हैं। इस डिवाइस का, इस औजार का एक बहुत बड़ा फायदा ये होता है कि ये जो औजार होता है वो आपके अंदर, घुटने के अंदर जो ब्लीडिंग होता है, क्योंकि ये surgery के बाद थोड़ी ब्लीडिंग होना लाजमी है, मतलब खून का बहाव हो सकता है, तो वो खून के बहाव को भी रोक देता है। तो ये सिर्फ, ये जो औजार है, ये जो इंस्ट्रूमेंट है, ये सिर्फ रेशों को काटता नहीं है, अपितु रेशों के अंदर काटने के बाद जो ब्लीडिंग होती है उस ब्लीडिंग को भी कंट्रोल में ले लेता है। और ये एक बहुत ही सफल प्रोसीजर है। एक बार ये जो रेशे हैं वो साफ हो जाएं तो हम घुटने का मूवमेंट टाइम टाइम के ऊपर रीचेक करते रहते हैं कि कितना बढ़ा, कितना बढ़ा, कितना बढ़ा। ये पूरा का पूरा जो प्रोसीजर है हमें सावधानी से करना पड़ता है। और ये मैं आपको दिखा रहा हूं कि जिस तरह से मैंने आपको बताया था कि ये मरीज में एक प्लेट डली हुई थी अंदर, ऑपरेशन में फ्रैक्चर को फिक्स करने के लिए डॉक्टर साहब ने प्लेट डाली थी, उस प्लेट को भी हम दूरबीन के ही माध्यम से और ये रेडियो फ्रीक्वेंसी जो स्पेशल डिवाइस होता है इस डिवाइस के माध्यम से पूरी की पूरी प्लेट जो है वो हम एक्सपोज कर देते हैं। उसको हम पता लगा लेते हैं कि प्लेट कहाँ से कहाँ तक है। और इस पर्टिकुलर मरीज में ये पूरी की पूरी प्लेट जो है वो हम सौभाग्यवश दूरबीन के द्वारा ही निकालने में कामयाब हो पाए। जैसा कि आपने देखा कि इस प्लेट में दो स्क्रू ऊपर की तरफ है और दो स्क्रू नीचे की तरफ है, तो हमें पूरी की पूरी जो प्लेट है जो घुटने के साइड में थी, जो घुटने की ऊपर की हड्डी होती है, जांघ की हड्डी होती है, उसके साइड के पोर्शन में जो प्लेट लगी हुई थी, इसको हमने दूरबीन से और रेडियो फ्रीक्वेंसी डिवाइस से पूरा का पूरा एक्सपोज किया, अच्छे से उसको पता किया कि कहाँ कहाँ पर है। और फिर जो उसके अंदर के स्क्रू थे वो चार स्क्रू हमने दूरबीन की मदद से पता लगाया कि वो स्क्रू कहाँ पर है, और दूरबीन के द्वारा बिना खोले जो है हमने वो स्क्रू बाहर निकाल लिए। कुछ मरीजों में जिनमें यह प्लेट बड़ी हो और जांघ की हड्डी में ऊपर तक जाती हो, थोड़ा ज्यादा खोलने की आवश्यकता पड़ सकती है, परंतु ये पेशेंट से पेशेंट में अंतर होता है। किसी पेशेंट में ज्यादा खोलना पड़ता है, किसी पेशेंट में कम खोलना पड़ता है, पर अमूमन ये प्रोसीजर एक एडवांस प्रोसीजर है और इस प्रोसीजर के द्वारा हम अगर आपका घुटना प्लेट लगने के बाद जाम हो गया है, टाइट हो गया है और मुड़ने में सक्षम नहीं है, आप अच्छे से एक्सरसाइज कर रहे हैं उसके बाद भी आपका घुटना नहीं मुड़ रहा है, तो ये प्रोसीजर जो आर्थ्रोस्कोपिक Arthrolysis है, इसके माध्यम से हम न सिर्फ आपके घुटने को मोड़ सकते हैं, अपितु आपके घुटने का दर्द और परेशानी भी कम कर सकते हैं। दुर्भाग्यवश इस प्रोसीजर के बारे में बहुत पेशेंट्स को और डॉक्टर्स को जानकारी नहीं है, इसलिए वो मरीज को ये प्रोसीजर करवाने का एडवाइस नहीं करते हैं। परंतु अगर आपको भी इस तरह की तकलीफ है तो आप हमें कमेंट बॉक्स पे लिख के भेज सकते हैं और हम कोशिश करेंगे कि आपके सारे के सारे डाउट्स जो हैं वो हम क्लियर करें। साथ ही जब आप ये देखेंगे कि आपके घुटने का मूवमेंट कितना बढ़ता है, तो दूरबीन की जो प्रक्रिया होती है उसमें घुटना बढ़ने का जो चांस होता है वो ओपन surgery के मुकाबले काफी अधिक होता है, काफी अच्छा रहता है और इन पेशेंट्स को पोस्ट ऑप में काफी आराम आता है। पेशेंट्स को, किसी किसी पेशेंट्स को पोस्ट ऑप में खून के बहाव की तकलीफ आ सकती है और उसके लिए हमें किसी किसी मरीज में ड्रेन डालने की आवश्यकता पड़ सकती है, तो उसके बारे में हम बहुत, आप बहुत चिंता नहीं करें। और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये पेशेंट का घुटना ऑपरेशन के बाद 120 डिग्री तक हम मोड़ पाए और ये एक वीडियो है ऑपरेशन के बाद का, जिसमें हम देख रहे हैं कि ऑपरेशन के बाद मरीज का जो घुटना है वो पूरा का पूरा अच्छे से मुड़ गया है। धन्यवाद।